So good evening again. Hardware के जो पार्ट्स हैं उसको उसी सीरीज़ को आगे स्टार्ट करते हुए आज हम uh, पहला करेंगे motherboard के ऊपर जो है मेन हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम पार्ट्स ऑफ Computer के अंदर देखते हैं, यहाँ पर बहुत सारे पार्ट रहते हैं Computer के। सिस्टम यूनिट है, मॉनिटर है आपकी, एलसीडी भी कहते हैं आप उसको, कीबोर्ड है, माउस है, यूपीएस है and CD, DVD, BD ROMs वगैरह, ये सारे जो हैं ये Computer के पार्ट रहते हैं, ठीक है। सबसे पहले आज हम उठाएंगे सिस्टम यूनिट को और सिस्टम यूनिट के अंदर जो है कुछ पार्ट्स हैं उसके ऊपर देखेंगे, जिसमें हम motherboard के ऊपर भी फोकस करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सिस्टम यूनिट को अगर हम देखें, सिर्फ सिस्टम यूनिट की पार्ट करें तो उसके काफ़ी सारे पार्ट्स हैं। SMPS system है, इसको आज हम पढ़ेंगे, motherboard है, इसको आज हम पढ़ेंगे, तो ये दो चीज़ें हम पढ़ेंगे। इसके बाद आपका सीपीयू है, आगे है, मेमोरी चिप्स है, हार्ड डिस्क है एंड डिस्केट ड्राइव्स रहते हैं जिसमें आपकी सीडी, डीवीडी ड्राइव रहती है या एफडीडी ड्राइव रहती है, तो इसको हम अगले लेक्चर्स में पढ़ने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अगर हम सबसे पहले SMPS की बात करें तो SMPS का फुल फॉर्म रहती है वो है स्विच मोड पावर सप्लाई, ठीक है। Switch mode power supply S, SMPS का काम रहता है and SMPS provide power supply for all the component of system unit as per their requirement, ठीक है। तो अलग अलग जो कंपोनेंट रहते हैं सिस्टम यूनिट के, ये जो सिस्टम यूनिट मैंने आपको दिखाया है, ये अलग अलग जितने भी कंपोनेंट रहते हैं तो इनको कितनी बिजली चाहिए, कितने रिक्वायरमेंट है इनकी, तो वो सारी बिजली की रिक्वायरमेंट जो है, यानी कितनी पावर की सप्लाई किस पार्ट को देनी है, ये सारा काम देखने का काम होता है वो है आपका SMPS का स्विच मोड पावर सप्लाई, ठीक है। देखने में आपने ज़रूर देखा होगा ये SMPS रहता है, ये डिब्बा आपने ज़रूर देखा होगा, आ, हर Computer के साथ आपको अटैच मिलेगा ये, एंड इसको ही SMPS कहते हैं। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ये SMPS जो है इसको बोला जाता है, ठीक है, स्विच मोड पावर सप्लाई, ठीक है। उसके बाद दूसरा जो पार्ट रहता है सिस्टम यूनिट का motherboard रहता है, और motherboard जो है सबसे ज़रूरी पार्ट जो है सिस्टम का, वो सबसे ज़रूरी पार्ट जो है motherboard ही रहता है, ठीक है। ये होता क्या है कि प्रिंटेड सर्किट बोर्ड रहता है, ठीक है, बोर्ड की तरह ही होता है, हम पीसीबी भी बोलते हैं इसको, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड, जहाँ पर कहता है कि हर एक कंपोनेंट जो रहता है सिस्टम यूनिट का वो कहीं ना कहीं कनेक्टेड रहता है, या तो डायरेक्टली या तो इनडायरेक्टली। फॉर एग्जांपल अगर आप देखोगे तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी सीपीयू हो गया, एचडीडी हो गई, हार्ड डिस्क ड्राइव होगी, मेमोरी होगी, या दूसरा कोई भी पार्ट रहता है जो सिस्टम का, जो मैंने आपको अभी बताया, वो कहता है कि motherboard से कनेक्टेड रहता ही रहता है by means of slots, connector and sockets, ठीक है। तो सारे ही सिस्टम यूनिट के जितने भी पार्ट हैं वो कनेक्टेड रहते हैं motherboard के साथ किसी ना किसी तरीके से, डायरेक्टली इनडायरेक्टली, स्लॉट्स के थ्रू, कनेक्टर्स के थ्रू, सॉकेट्स के थ्रू, या इन डायरेक्टली भी इसके ऊपर कुछ चीज़ें प्लेस होती हैं। तो इसलिए ये motherboard जो रहता है ये सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट जो है सिस्टम यूनिट का वो माना जाता है।
अब motherboard जो है इसकी कुछ टाइप्स रहती हैं, integrated मदरबोर्ड्स होते हैं और नॉन इंटीग्रेटेड मदरबोर्ड्स जो हैं, ये दो तरह के मदरबोर्ड्स रहते हैं। सबसे पहले integrated motherboard की बात करें तो जो भी motherboard की एक सॉकेट रहती है इसके ऊपर ही सारे पार्ट्स जो हैं ये आपको मिल जाते हैं। तो इंटीग्रेटेड, integrated motherboard वो होते हैं that comes with all the essential component build into them, ठीक है, उसके ऊपर ही सारे कंपोनेंट आपको मिलेंगे। मेजर एडवांटेज जो है यानी फ़ायदा इसका मेजर क्या रहता है integrated motherboard का कि सारे फंक्शंस जो हैं जो कि आपकी पीसी को ज़रूरत है या पर्सनल Computer को ज़रूरत है वो आपको सिंगल सर्किट बोर्ड के अंदर ही मिल जाते हैं। तो ये इसका सबसे बड़ा फ़ायदा माना जाता है। नुकसान भी इसके हालांकि कुछ हैं। नुकसान ये है कि अगर आपका एक भी हिस्सा जो है इस motherboard का टूटेगा तो आपको जो है वो पूरा का पूरा तो पूरा का पूरा motherboard ही आपको रिप्लेस करना पड़ेगा, ठीक है। मान लीजिए सीपीयू का जो स्लॉट है वो टूट गया तो फिर सीपीयू स्लॉट ही नहीं पड़ेगा, बल्कि आपको पूरा का पूरा जो है motherboard रिप्लेस करना पड़ेगा। हालांकि कहता है कि ये चीज़ बड़ी कम बारी होती है कि आपको कोई स्लॉट बीच में से टूट जाए, ऐसा होता नहीं है, लेकिन अगर ऐसा हो जाए तो फिर आपको पूरी की पूरी जो है वो रिप्लेस करनी पड़ जाती है, ठीक है। और एक और ड्रॉबैक जो है इसका वो है कि समटाइम क्या होता है कि एक्सपेंशन स्लॉट्स जो होते हैं अपग्रेड अपग्रेडेशन के लिए वो इसमें अवेलेबल नहीं रहते, इसका साइज़ जो है वो लिमिटेड रहता है, फर्दर जो है आप एक्सपेंड नहीं कर सकते इसको, तो ये भी एक इसका दूसरा नुकसान रहता है, ठीक है। तो ये थे आपके integrated motherboard. अब हैं नॉन इंटीग्रेटेड मदरबोर्ड्स। उसके बाद आपके नॉन इंटीग्रेटेड मदरबोर्ड्स आते हैं। तो नॉन इंटीग्रेटेड मदरबोर्ड्स वो होते हैं जिसमें कंपोनेंट सारे मौजूद नहीं होते, कुछ ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट उसके साथ अटैच होते हैं एंड उसके अलावा जो है फिर आपको एक्सपेंशन स्लॉट्स दे दिए जाते हैं और एक्सपेंशन स्लॉट्स की मदद से आप कुछ एक्स्ट्रा चीज़ अगर उसके साथ अटैच करनी है, लगानी है तो वो आप लगा सकते हो। तो बिल्ड इन नहीं होते, बाहर से स्लॉट्स मिले होते हैं, स्लॉट्स में आप कनेक्ट करके बाकी जो चीज़ें आपकी ज़रूरत के हिसाब से वो लगा सकते हैं, सारे नहीं होते मौजूद जैसे कि इंटीग्रेटेड में होते हैं, ठीक है। अब कहते हैं कि ये होता क्या है, क्यों ऐसा रखा जाता है, तो ये हाई परफॉर्मेंस के लिए रखा जाता है। तो जिन भी यूज़र्स को हाई परफॉर्मेंस Computer चाहिए तो उनको जो है नॉन इंटीग्रेटेड मदरबोर्ड्स का ही इस्तेमाल करना पड़ता है, क्योंकि इसमें लोड काफ़ी कम रहता है, ठीक है। Because they want a more advance sound card और top of the range network card, ठीक है। नेटवर्क कार्ड जिनको अच्छा चाहिए, वीडियो कार्ड जिनको अच्छा चाहिए, ठीक है, साउंड कार्ड अच्छा चाहिए, तो वो motherboard नॉन इंटीग्रेटेड ही यूज़ करते हैं ताकि अपने हिसाब से जो है वो यूज़ कर लें। सॉरी फॉर द डिस्टर्बेंस. अब कुछ ड्रॉबैक्स भी रहते हैं, अगर फ़ायदा है तो कुछ ना कुछ नुकसान भी हर चीज़ का है। ड्रॉबैक है कि केस जो है, ठीक है, तो motherboard का केस इस केस में काफ़ी बड़ा चाहिए रहता है। और दूसरा है कि it need the experience plug in component to the main board, ठीक है, एक्सपीरियंस प्लग इन कंपोनेंट्स की ज़रूरत रहती है मेन बोर्ड में अगर इस तरह के मदरबोर्ड्स का आप इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। तो फ़ायदे और नुकसान दोनों के ही हैं, चाहे वो इंटीग्रेटेड हो चाहे वो नॉन इंटीग्रेटेड रहे। उसके बाद motherboard के अंदर कुछ और चीज़ें इंपॉर्टेंट आपको मिलती हैं, वो है south bridge and north bridge. यहाँ पर आप देख सकते हैं ये साउथ ब्रिज रहता है, ये नॉन ये नॉर्थ ब्रिज है, ये साउथ ब्रिज है, ये आपका पूरा motherboard रहता है इस तरह। और इस तरह से आप देखोगे छोटे छोटे कंपोनेंट जो है यहाँ पर काफ़ी सारे कंपोनेंट आपको देखने को मिलते हैं। इन्हीं की वजह से Computer चलता है, इन्हीं की वजह से सब कुछ होता है। तो यहाँ पर ये जगह पर जो है ये नॉर्थ ब्रिज रहता है, ये जगह पर आपका साउथ ब्रिज रहता है। तो क्या काम रहता है कि वो कहता है कि these are the two different चिपसेट्स, ठीक है। तो ये चिप्स एक तरह की चिप्स हम कह सकते हैं रहती हैं, एक ऊपर लगी है एक नीचे लगी है, जो कि हैंडल करती है most of the internal connectivity between the hardware devices and CPU. तो हार्डवेयर डिवाइसेस और सीपीयू के बीच में जितनी भी कनेक्टिविटी का जो तरीका है या हम कह सकते हैं कनेक्टिविटी का जो जरिया है वो यही हैंडल करती हैं। These chipsets regulate the activity between these devices and perform most of the background task, ठीक है। तो ये जो चिपसेट्स रहते हैं आपके, ये एक्टिविटी जो भी है इन डिवाइसेस के बीच में, हार्डवेयर एंड सीपीयू के बीच में, उसको देखती हैं और बैकग्राउंड टास्क जो है उसको भी यही परफॉर्म करती हैं जो कि पीसीज को चाहिए होता है परफॉर्म करने के लिए फंक्शंस, ठीक है। तो ये आपके रह गए north bridge and south bridge, ठीक है। आइए देखते हैं इसको थोड़ा डिटेल में, नॉर्थ ब्रिज साउथ ब्रिज क्या है। तो यहाँ पर नॉर्थ ब्रिज हो या साउथ ब्रिज हो, ये सीपीयू को कहीं ना कहीं किसी न किसी कंपोनेंट जो है Computer का उसके साथ जोड़ता ही जोड़ता है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये नॉर्थ ब्रिज है, ये अलग अलग कंपोनेंट के साथ जो है सीपीयू को जोड़ रहा है। और ये किस किस के साथ सीपीयू को जोड़ता है, तो रैम के साथ सीपीयू को जोड़ने का काम नॉर्थ ब्रिज का रहता है। एजीपी बस को सीपीयू के साथ जोड़ने का काम नॉर्थ ब्रिज का रहता है। पीसीआई एक्सप्रेस बस बस और बिल्ट इन डिस्प्ले अडाप्टर, इन चारों को जो है सीपीयू के साथ जोड़ने का काम रहता है नॉर्थन ब्रिज का, ठीक है। और सब में से इंपॉर्टेंट देखोगे तो रैम, तो रैम को अगर सीपीयू के साथ कौन जोड़ता है ये पूछा जाए तो वह आपकी नॉर्थ ब्रिज, ठीक है। और दूसरी तरफ अगर साउथ ब्रिज की बात करोगे तो साउथ ब्रिज भी सीपीयू को काफ़ी सारी चीज़ों के साथ जोड़ता है यहाँ पर, और ये चीज़ें भी आपको ध्यान रखनी है। और ये सीपीयू को किस किस के साथ जोड़ता है, तो एटीए ड्राइवर्स के साथ, यूएसबी बस के साथ, फायरवॉल बस के साथ, सीरियल पोर्ट के साथ, पैरेलल पोर्ट के साथ, बिल्ड इन ऑडियो के साथ और आईएसए बस के साथ, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को सीपीयू के साथ जोड़ने का काम जो है वो रहता है आपका साउथ ब्रिज का, ठीक है। तो ये दो इसके चीज़ें याद रखिएगा। इंपॉर्टेंट क्या क्या है इसमें से, तो आप फायरवॉल बस हो, सीरियल बस हो, serial port, parallel port, USB bus, तो ये चार चीज़ें इंपॉर्टेंट है, इनको सीपीयू के साथ कनेक्ट करता है आपका साउथ ब्रिज, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। साउथ ब्रिज कहाँ पर है मैंने आपको दिखाया भी है, ये आपका नॉर्थ ब्रिज और साउथ ब्रिज है। एंड इसके अलावा आप फिगर्स के ऊपर बात करते हैं, अलग अलग motherboard के कुछ कंपोनेंट्स, इसको हल्की सी नज़र दे लीजिए, ठीक है। सॉकेट सेवन फोर एटी सेवन जो है वो आपको यहाँ पर मिलेगी, ये नॉर्थ ब्रिज आपका आ गया। एंड उसके अलावा जो है साउथ ब्रिज आपने देख लिया। सी एम ओ एस बैटरी जो है वो आपको यहाँ पर लोकेशन में देखने को मिलती है मदरबोर्ड्स में। और उसके बाद प्राइमरी एंड सेकेंडरी मेमोरी जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। पोर्ट्स जो हैं, पोर्ट जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और उसके बाद आगे चलोगे तो अलग अलग चीज़ें हैं आपके पास। रैम के लिए स्लॉट यहाँ पर मिलेगा, एस डी रैम हो या डी रैम हो, तो ये स्लॉट्स आपको यहाँ मिलेंगे। ए जी पी स्लॉट जो आपको यहाँ पर मिलेगा। एंड उसके बाद जो है अगर आप नीचे आओगे पी सी आई स्लॉट्स आपको यहाँ पर मिलेंगे, ए टी एक्स कनेक्टर हैं, उसके बाद बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम की लोकेशन आपको यहाँ पर मिलती है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से देख भी सकते हैं। फ्लॉपी डिस्क कनेक्टर ड्राइव है, उसके बाद सॉकेट फोर एटी सेवन है, फोर ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी ज़रूर देखिएगा। लोकेशन आपको बिल्कुल ज़रूरी यहाँ पर याद होनी चाहिए, ठीक है। तो वापस नॉर्थ ब्रिज साउथ ब्रिज, ये इंपॉर्टेंट पार्ट्स ही हैं जो motherboard के होते हैं। तो इस तरह से आपका motherboard दिखता है, इसके पीछे अलग अलग कंपोनेंट हैं, इनकी लोकेशन मैं आपको बता चुका हूँ। तो इसी तरह से आपको motherboard में तकरीबन तकरीबन यही चीज़ें हैं जो आपको काम आने वाली हैं। इसके अलावा जो है नेक्स्ट पार्ट में हम जो है इसके आगे सीपीयू एंड उसके आगे हार्ड डिस्क ड्राइव जो है उसको कंटिन्यू करेंगे। Thank you, have a nice day.